हाँ जी बेटा, गुड इवनिंग। हाँ जी बेटा, हमारा टॉपिक चल रहा है हाउस प्रॉपर्टी और आज बेटा हमने टाइप नंबर फोर स्टार्ट करनी है। टाइप नंबर फोर बेटा क्या है? When the whole house is let out for some period and self occupied for remaining period during the previous year. यदि मकान कुछ पीरियड के लिए मकान के मालिक द्वारा यूज़ किया गया हो और कुछ पीरियड के लिए बेटा किराए पर दिया गया हो ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर, तो ऐसे मकान का ट्रीटमेंट कैसे करेंगे? बेटा ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप है, ठीक है। तो ऐसे मकान का ट्रीटमेंट कैसे होगा उसको समझते हैं। हाँ जी बेटा, जैसे ये बेटा कोई हाउस प्रॉपर्टी है, फोर मंथ्स, फोर मंथ्स बेटा ये self occupied रही, यानी कि फोर मंथ्स इस प्रॉपर्टी को मकान के मालिक ने यूज़ किया और एट मंथ्स उसके बाद हो सकता है बेटा उसकी कहीं ट्रांसफ़र हो गई हो, ट्रांसफ़र होने की वजह से उसको अपना घर छोड़कर कहीं किसी दूसरी जगह पर शिफ्ट होना पड़ा और उसने जो खुद का मकान है जिसका वो ओनर है उसको let out कर दिया उसने, ठीक है। तो चार महीने तो वो मकान self occupied रहा, उसके बाद बेटा वो मकान उसने खाली कर दिया और आगे let out कर दिया किसी को। तो ऐसे मकान का क्या ट्रीटमेंट होगा इसको समझते हैं हम। हाँ जी बेटा, सबसे पहले ऐसे मकान की बेटा हमने क्या करना है, सबसे पहले एक्सपेक्टेड रेंट निकालेंगे। Compute the expected rent. Expected rent बेटा फॉर फुल ईयर निकलेगा, ठीक है जी। भले ही वो मकान एट मंथ्स के लिए let out था और फोर मंथ्स self occupied था, तो आपको क्या करना है, पहले एक बार पूरे मकान का फुल ईयर का एक्सपेक्टेड रेंट कैलकुलेट कर लेंगे। एक्सपेक्टेड रेंट के लिए आपको मालूम है हमें तीन चीज़ों को कंपेयर करना होता है, municipal value, fair rent and standard rent. उसके बाद बेटा step number two, step number two में आपको क्या करना है, compute actual rent. Actual rent बेटा let out पीरियड का आप कैलकुलेट करेंगे, जितने पीरियड के लिए मकान वास्तव में किराए पर दिया गया, यानी कि जो हमारा यहाँ पर कितने मंथ्स है, एट मंथ्स, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, दोनों स्टेप्स को बेटा कंपेयर करना है। स्टेप नंबर वन और स्टेप नंबर टू को कंपेयर करेंगे और विच एवर इज हायर, जो भी दोनों में हायर होगा वो ग्रॉस एनुअल वैल्यू हो जाएगी। Gross annual value is equal to step one और स्टेप टू।
हाँ जी बेटा, which ever is higher amount, जो भी बेटा दोनों में हायर अमाउंट होगा वो हमारा ग्रॉस एनुअल वैल्यू हो जाएगी। उसके बाद बेटा आपने क्या करना है, डिडक्ट म्यूनिसिपल टैक्सेस। हाँ जी बेटा, म्यूनिसिपल टैक्सेस बेटा जब आप लेस करेंगे तो फुल ईयर के बेटा लेस करने हैं। म्यूनिसिपल टैक्सेस आपको बेटा लेस करने हैं फुल ईयर के, और जितने किसने पे किए हैं which are paid by owner, which are actually paid by owner. हाँ जी बेटा, म्यूनिसिपल टैक्स केवल आप उतना ही माइनस करेंगे जो ओनर ने पे किया है ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर। और ये फुल ईयर का मतलब बेटा ये है कि आपको ऐसा नहीं करना कि फोर मंथ्स जो self occupied रहा है और एट मंथ्स let out रहा है तो आप केवल एट मंथ्स के ही लेस करेंगे। हाँ जी बेटा, चाहे मकान self occupied रहा है चाहे चाहे वो let out रहा है, आपको जो म्यूनिसिपल टैक्स है वो पूरे ईयर का बेटा लेस करना है। बट कंडीशन ये है कि म्यूनिसिपल टैक्स की वास्तव में पेमेंट की गई हो, किसके द्वारा की गई हो, बाय द ओनर। ठीक है जी। हाँ, अगर मान लीजिए म्यूनिसिपल टैक्स ओनर ने केवल छः महीने का पे किया है तो फिर बेटा छः महीने का ही लेस होगा, फिर पूरे साल का लेस नहीं होगा। ठीक है जी। यहाँ पे फुल ईयर लिखने का बेटा मतलब क्या है, फुल ईयर का मतलब है कि जो हमारा self occupied पीरियड है और जो let out पीरियड है, दोनों को बेटा दोनों का ही लेंगे। Municipal tax let out period का भी माइनस करना है और self occupied पीरियड का भी माइनस करना है, बट कंडीशन ये है कि उसकी वास्तव में पेमेंट की गई हो ओनर के द्वारा। ठीक है जी। उसके बाद फिफ्थ नंबर पे बेटा आप, हाँ जी बेटा, डिडक्ट अनरियलाइज रेंट। हाँ जी बेटा, अगर मकान के मालिक का कोई किराया बेड डेट्स हुआ है और रूल फोर की शर्तें पूरी होती हैं तो अनरियलाइज रेंट भी बेटा माइनस कर देंगे हम। उसके बाद डिडक्ट, हाँ जी बेटा, उसके बाद हम क्या डिडक्ट करेंगे, स्टैंडर्ड डिडक्शन। स्टैंडर्ड डिडक्शन बेटा एज यूजुअल आपको कितना लेस करना है, thirty percent of net annual value. जो भी हमारी नेट एनुअल वैल्यू आएगी उसका थर्टी परसेंट हो जाएगा। और फिर लास्ट में बेटा डिडक्ट इंटरेस्ट ऑन लोन। उसके बाद बेटा हम इंटरेस्ट ऑन लोन माइनस करेंगे। इंटरेस्ट ऑन लोन पहले की तरह ही कैलकुलेट होगा, प्रीवियस ईयर का interest plus one fifth of the interest of pre construction period. और जितना भी बेटा इंटरेस्ट ऑन लोन बनेगा पूरे मकान का, चाहे वो let out पीरियड का हो चाहे self occupied पीरियड, आपने फुल ईयर का बेटा इंटरेस्ट ऑन लोन लेस कर देना है।
ठीक है जी, ऐसे नहीं करना कि इंटरेस्ट ऑन लोन कैलकुलेट किया और उसको भी एट मंथ्स का कर दिया, क्योंकि मकान तो बेटा आठ महीने किराए पर दिया गया है। मकान में वास्तव में मकान से जो अर्निंग हुई है, अर्निंग तो बेटा वास्तव में मकान से आठ महीने की हुई है, ठीक है, बट आपको ये ध्यान रखना है खर्चे आठ महीने के बेटा लेस नहीं होंगे, खर्चे पूरे साल के ही लेस करने हैं। भले ही उस मकान से अर्निंग एट मंथ्स की हुई है, आपको जो एक्सपेंसेस हैं वो फुल ईयर के लेस करने हैं, ठीक है जी। और इस सिचुएशन में एक बात और ध्यान रखनी है, self occupied पीरियड का जो ये बेटा फोर मंथ्स है self occupied पीरियड, इसका अलग से कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा। हाँ जी बेटा, यहाँ मैं लिख देता हूँ no treatment, no separate treatment for self occupied period. हाँ जी बेटा, self occupied पोर्शन अगर होता अलग से बेटा, कोई self occupied पोर्शन होता उसका तो ट्रीटमेंट होगा, बट self occupied पीरियड का अलग से बेटा कभी भी ट्रीटमेंट नहीं होता। यानी कि जो पोर्शन कॉमन है, कॉमन पोर्शन का मतलब जिसमें मकान का मालिक भी रहा हो और उसी सेम पोर्शन में मकान का बेटा किराएदार भी रहा हो, ऐसी सिचुएशन में self occupied जो पीरियड है उसका कोई अलग से ट्रीटमेंट नहीं होगा। ठीक है जी, ये ध्यान रखिएगा। Self occupied पोर्शन का ट्रीटमेंट होता है और वो भी तब होता है जब पूरा का पूरा self occupied पोर्शन, हाँ जी बेटा, किसके पास, किसके कब्जे में रहा हो, ऑनर के पास रहा हो, पूरा का पूरा self occupied पोर्शन अगर मकान के मालिक ने यूज़ किया है तब बेटा उसका सेपरेट ट्रीटमेंट होता है। ठीक है, इंटरेस्ट ऑन लोन बेटा without any limit, interest on loan जो लेस करेंगे उसकी कोई लिमिट एप्लीकेबल नहीं होगी यहाँ पर। ठीक है, चलिए इसको एक सम की हेल्प से समझते हैं। हाँ जी बेटा, मैं आपकी बुक से बेटा एक सम ले रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। पहले उसका एक लेआउट तैयार कर लेते हैं। हाँ जी बेटा, देखिए ये बेटा एक हाउस है, इस हाउस की बेटा म्युनिसिपल वैल्यू आपको दे रखी है रुपीज़ थर्टी थाउजेंड। हाँ जी बेटा, फेयर रेंट, फेयर रेंट बेटा हमें गिवन है rupees thirty six thousand. Actual rent, actual rent है बेटा rupees four thousand per month. और ये मकान बेटा only three months let out रहा है प्रीवियस ईयर के दौरान, और नाइन मंथ्स बेटा ये मकान self occupied था, ठीक है जी। अच्छा, और क्या क्या दिया हुआ है जी इस सम के बारे में? म्यूनिसिपल टैक्सेस, हाँ जी बेटा, म्यूनिसिपल टैक्सेस हैं रुपीज़ सिक्स थाउजेंड। हाँ जी बेटा, कलेक्शन चार्जेस, कलेक्शन चार्जेस बेटा हैं रुपीज़ सिक्स हंड्रेड। हाँ जी बेटा, इस मकान के लिए एक लोन लिया हुआ है, अमाउंट ऑफ लोन रुपीज़, हाँ जी बेटा, फिफ्टी थाउजेंड। और किस पर्पज़ के लिए? फॉर कंस्ट्रक्शन। हाँ जी बेटा, date of loan, date of loan है बेटा एक अप्रैल चौदह। अच्छा जी, डेट ऑफ कंप्लीशन, मकान बेटा बन के तैयार हुआ है एक एक सत्रह को। हाँ जी बेटा, rate of interest, rate of interest है बेटा टेन परसेंट पर एनम। हाँ जी बेटा, और दस हज़ार रुपये का लोन बेटा वो वापस भी कर चुका है, repayment of loan, repayment of loan rupees ten thousand. दस हज़ार का लोन बेटा वो वापस कर चुका है, कौन सी डेट को? एक चार सोलह को। हाँ जी बेटा, ये बेटा हमारा सम है। आपको हाउस प्रॉपर्टी की टैक्सेबल इनकम निकालनी है for the previous year nineteen twenty. देखिए बेटा कैसे करेंगे। Computation of taxable income of house property for previous year nineteen twenty, assessment year twenty twenty one. देखिए बेटा कैसे करेंगे। ये बेटा स्पेस हमने रिजर्व रख लिया वर्किंग नोट के लिए। सबसे पहली बात बेटा आपको ध्यान रखनी है, ऐसी सिचुएशन में जो self occupied पीरियड है नाइन मंथ्स का बेटा अलग से कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा, no separate treatment for self occupied period. तो करना क्या आपको, आपको बेटा let out पीरियड का ट्रीटमेंट करना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे देखिए, सबसे पहले ऐसी सिचुएशन में बेटा सबसे पहला काम आपको क्या करना है, एक्सपेक्टेड रेंट आप निकालेंगे। एक्सपेक्टेड रेंट बेटा कैसे निकालना है, उसके लिए आपको म्युनिसिपल वैल्यू फुल ईयर की लेनी है थर्टी थाउजेंड। म्युनिसिपल वैल्यू बेटा आपको गिवन है, फेयर रेंट भी गिवन है, स्टैंडर्ड रेंट बेटा इस क्वेश्चन में मिसिंग है, तो आप म्युनिसिपल वैल्यू और फेयर रेंट को कंपेयर, कंपेयर कर लीजिए। हाँ जी बेटा, एक्सपेक्टेड रेंट क्या होगी, म्युनिसिपल वैल्यू और fair rent which ever is higher, जो भी बेटा दोनों में हायर हो।
हाँ जी बेटा, हायर अमाउंट बेटा ले लेते हैं थर्टी सिक्स थाउजेंड। अब बेटा एक्चुअल रेंट, एक्चुअल रेंट हमें बेटा लेना है थ्री मंथ्स का, क्योंकि मकान तीन महीने किराए पर रहा, चार हज़ार के हिसाब से तीन महीने का बेटा किराया रुपीज़ ट्वेल्व थाउजेंड। अब यहाँ पे बेटा जो एक्सपेक्टेड रेंट फुल ईयर का और एक्चुअल रेंट जो let out पीरियड का है, उन दोनों का कंपेयर कंपैरिजन करेंगे और gross annual value find out करेंगे। ग्रॉस एनुअल वैल्यू बेटा which average higher, thirty six thousand और twelve thousand, which average higher बेटा हो जाएगा रुपीज़ थर्टी सिक्स थाउजेंड। ठीक है जी, तो यहाँ बेटा मैं लिख देता हूँ, सबसे पहले हमने ग्रॉस एनुअल वैल्यू कैलकुलेट कर ली थर्टी सिक्स थाउजेंड। हाँ जी बेटा, ग्रॉस एनुअल वैल्यू में से बेटा क्या माइनस करेंगे बताइए? ग्रॉस एनुअल वैल्यू में से बेटा लेस करते हैं हम म्यूनिसिपल टैक्सेस। म्यूनिसिपल टैक्सेस बेटा आपको दे रखे हैं सिक्स थाउजेंड के, तो म्यूनिसिपल टैक्स बेटा जो आपने, जो ऑनर ने पे किए हैं, इस क्वेश्चन में कुछ भी मेंशन नहीं है, तो आप ये अज्यूम कर लेंगे कि municipal tax are completely paid by owner. ठीक है जी, मैं लिख देता हूँ बेटा यहाँ पेड बाय ऑनर। और यहाँ पे जो आपने म्यूनिसिपल टैक्स माइनस करने हैं बेटा, फुल ईयर के माइनस करने हैं। ऐसा कभी भी नहीं करना कि हम तीन महीने, मकान तो तीन महीने किराए पर दिया हुआ है, तो कहीं आप सिक्स थाउजेंड का ये जो म्यूनिसिपल टैक्स है बेटा ये फुल ईयर का ही लेंगे, इसको थ्री मंथ्स का नहीं करना, ये ध्यान रखिएगा। रीज़न क्या है, क्योंकि यहाँ पर हम self occupied जो पोर्शन पीरियड है, सॉरी self occupied जो पीरियड है नाइन मंथ्स का, उसका अलग से कोई ट्रीटमेंट नहीं कर रहे। तो आपको क्या करना है, जो भी आप करेंगे, हाँ जी बेटा, जो भी खर्चे आप लेस करोगे, जो भी बेटा खर्चे लेस करेंगे वो पूरे मकान के ही लेस होंगे, फुल ईयर के। ठीक है, फुल ईयर का हमने सिक्स थाउजेंड लेना है। वैसे भी आप देखिए यहाँ पे जो मैंने एक्सपेक्टेड रेंट लिया है, एक्सपेक्टेड रेंट फुल ईयर का लिया है और एक्चुअल रेंट लिया है बेटा let out पीरियड का, और दोनों में जब मैंने कंपैरिजन किया तो which average higher expected rent आया, जो कि पूरे साल का है। एक्सपेक्टेड रेंट बेटा फुल ईयर का जब हम ले रहे हैं तो खर्चे भी बेटा जो हम लेस करेंगे वो फुल ईयर के ही लेस करेंगे। ठीक है जी, और थर्टी सिक्स थाउजेंड में सिक्स थाउजेंड माइनस करेंगे थर्टी थाउजेंड, ये हमारी net annual value. Unrealised rent बेटा है नहीं इस क्वेश्चन में, तो अब क्या माइनस होगा, स्टैंडर्ड डिडक्शन। स्टैंडर्ड डिडक्शन बेटा कितना परसेंट होता है, thirty percent of net annual value. तो ये बेटा नाइन थाउजेंड स्टैंडर्ड डिडक्शन हो गया। उसके बाद बेटा हम एक चीज़ और लेस करेंगे, interest on loan. Interest on loan बेटा लेस करने के लिए, लो बेटा हम बना लेते हैं यहाँ इंटरेस्ट ऑन लोन।
इंटरेस्ट ऑन लोन के लिए बेटा पहले तो निकालिए प्रीवियस ईयर का इंटरेस्ट। हाँ जी बेटा, इंटरेस्ट ऑफ प्रीवियस ईयर। अब बेटा ध्यान से सुनिएगा, प्रीवियस ईयर का जो इंटरेस्ट निकलेगा, पचास हज़ार का लोन था जिसमें से दस हज़ार का लोन वापस किया जा चुका है एक चार सोलह को, तो प्रीवियस ईयर का इंटरेस्ट बेटा फोर्टी थाउजेंड पे निकालेंगे। पचास हज़ार के लोन में से बेटा जब दस हज़ार का लोन वापस किया जा चुका है तो आउटस्टैंडिंग लोन कितना रह गया, फोर्टी थाउजेंड, तो फोर्टी थाउजेंड का टेन परसेंट, हाँ जी बेटा फोर थाउजेंड तो हमारा ये आ जाएगा। एक बेटा निकालो pre construction period, PCP. Pre construction period के लिए बेटा आपको बताया हुआ है डेट ऑफ लोन से लेकर जिस डेट को लोन लिया उस डेट से लेकर ईयर ऑफ कंप्लीशन। हाँ जी बेटा देखिए यहाँ पे डेट ऑफ कंप्लीशन बेटा दे रखी है एक एक सत्रह, तो ईयर ऑफ कंप्लीशन बेटा क्या बनेगा बताओ। डेट ऑफ कंप्लीशन अगर एक एक सत्रह हो तो ईयर ऑफ कंप्लीशन बेटा बनेगा सोलह सत्रह। हाँ जी बेटा सोलह सत्रह में मकान बन के तैयार हुआ है। अब सोलह सत्रह से जो पहले वाला साल है सोलह सत्रह का प्रीसीडिंग ईयर, प्रीसीडिंग ईयर बेटा कौन सा बनेगा, सोलह सत्रह का प्रीसीडिंग ईयर बनेगा पंद्रह सोलह। ठीक है जी, इस ईयर की पंद्रह सोलह ईयर की लास्ट डेट लेनी है थर्टी फर्स्ट मार्च। हाँ जी बेटा पंद्रह सोलह की लास्ट डेट, जिस ईयर में मकान बन के तैयार हुआ है उससे पहले वाले साल का अंतिम दिन इकतीस तीन सोलह। हाँ जी बेटा एक चार चौदह से बेटा इकतीस तीन सोलह ये पीरियड निकाल लीजिए। हाँ जी बेटा ये बनेगा आपका ट्वेंटी फोर मंथ्स। हाँ जी बेटा ट्वेंटी फोर मंथ्स आपका प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड आ गया। अब बेटा क्या करना है, इंटरेस्ट निकाल लेते हैं। हाँ जी बेटा interest of pre construction period कैसे निकालेंगे, फिफ्टी थाउजेंड का बेटा लोन है, पूरे फिफ्टी थाउजेंड पे निकलेगा क्योंकि इकतीस तीन सोलह से पहले बेटा पूरा का पूरा लोन आउटस्टैंडिंग था फिफ्टी थाउजेंड। ये दस हज़ार कौन सी डेट को लौटाए हैं, एक चार सोलह को। ठीक है, एक चार सोलह डेट बेटा इस पीरियड में नहीं आती, इसके बाद आएगी, इकतीस तीन सोलह के बाद आएगी। तो इस पीरियड में जो लोन का आउटस्टैंडिंग अमाउंट था वो था फिफ्टी थाउजेंड। ठीक है, fifty thousand into ten percent और इंटू ट्वेंटी फोर मंथ्स। हाँ जी बेटा ट्वेंटी फोर ओवर ट्वेल्व। हाँ जी बेटा इसे कर लेते हैं हम। हाँ जी बेटा देखिए multiplied by twenty four divided by twelve. हाँ जी बेटा इसको कैलकुलेट कर लीजिए कितना आ जाएगा।
ये बेटा टेन थाउजेंड आ जाएगा। Interest of pre construction period ten thousand. अब इस टेन थाउजेंड की बेटा कितनी इंस्टॉलमेंट बना लेंगे? Five instalment, two two thousand की फाइव इंस्टॉलमेंट बना दीजिए। लो बेटा बना दी, two thousand, two thousand, two thousand, two thousand and two thousand. अब बेटा करना क्या है, जो पहली इंस्टॉलमेंट है, हाँ जी बेटा, वो कौन से ईयर में लेस होगी? सोलह सत्रह, जिस ईयर में मकान बन के तैयार हुआ। तो पहली सोलह सत्रह, दूसरी बेटा सत्रह अठारह, तीसरी अठारह उन्नीस, फिर बेटा उन्नीस बीस और फिर बीस इक्कीस। तो आपका प्रीवियस ईयर बेटा क्या है, आपका नाइनटीन ट्वेंटी है, तो उसमें आपने चेक कर लेना है कि आपकी इंस्टॉलमेंट लाई कर रही है या नहीं। तो टू थाउजेंड बेटा ये हो जाएगा और फोर थाउजेंड ये हो गया। हाँ जी, टोटल इंटरेस्ट, टोटल इंटरेस्ट बेटा कितना हो गया? Total interest two thousand plus four thousand, six thousand interest की बेटा डिडक्शन मिलेगी। ठीक है जी, तो ये सिक्स थाउजेंड बेटा पूरा का पूरा लेस करना है यहाँ पर। ठीक है जी, इसको आपने फुल ईयर के लिए लेस करेंगे बेटा, यहाँ ध्यान रखना है। तो यहाँ पे आप इसे माइनस कर लीजिए, थर्टी थाउजेंड में से बेटा नाइन और सिक्स फिफ्टीन थाउजेंड, तो ये बेटा हमारा पंद्रह हज़ार पे ये हमारी टैक्सेबल इनकम आ जाएगी। Taxable income under the head house property. हाँ जी बेटा बताइए, क्लियर है? चलिए ऐसा एक सम बेटा और करते हैं। हाँ जी बेटा, type number five, when some portion, when some portion of house property is self occupied and the same portion हाँ जी बेटा, when some portion of the house property is self occupied for some period and the same portion is let out for remaining period. हाँ जी बेटा, देखिए कैसे करेंगे इसका। बेटा हम एक सम ले लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 17। देखो बेटा, पहले इसका हम एक लेआउट तैयार करते हैं। 17 क्वेश्चन में क्या कहता है? हाँ जी बेटा, मिस्टर नरेश कुमार, मिस्टर नरेश कुमार का बेटा ये मकान है। हाँ जी बेटा, इस मकान में कितनी यूनिट्स हैं? दो यूनिट्स हैं। हाँ जी बेटा, one unit is let out for residential purpose on a monthly rent of rupees two thousand. हाँ जी बेटा, however this unit remained vacant for three months during the previous year. It was used by Mister Naresh Kumar for his own residential purpose. हाँ जी बेटा, देखिए इस मकान में बेटा दो यूनिट बना लीजिए पहले। लो जी, ये मकान है बेटा, इसमें दो यूनिट बना ली, ये फर्स्ट यूनिट और सेकंड यूनिट। अब क्या कहता है देखिए, ध्यान से सुनिएगा। इस मकान की जो सबसे पहली यूनिट है, हाँ जी बेटा, वो दो हज़ार रुपये पर मंथ रेंट पे let out की हुई है। हाँ जी बेटा, इस यूनिट का जो किराया है, हाँ जी बेटा, वो है आपका टू थाउजेंड पर मंथ। ये बेटा आपको एक्चुअल रेंट गिवन है, ठीक है जी। और ये यूनिट जो let out रही है वो बेटा let out रही है नाइन मंथ्स, नाइन मंथ्स बेटा let out थी। तीन महीने बीच में बेटा ये यूनिट खाली रही, और जब ये यूनिट खाली रही उस टाइम इस यूनिट को किसने यूज़ किया? ऑनर ने। हाँ जी बेटा, थ्री मंथ self occupied. ध्यान से सुनिए, नाइन मंथ्स तो बेटा let out है और थ्री मंथ्स यही यूनिट क्या रही? self occupied. अच्छा जी, और जो दूसरी यूनिट है, दूसरी यूनिट का जो हाफ पोर्शन है बेटा, दूसरी यूनिट का हाफ पोर्शन, हाँ जी बेटा, दूसरी यूनिट का ये बेटा फिफ्टी परसेंट पोर्शन ये हो गया और फिफ्टी परसेंट पोर्शन ये हो गया। ये फिफ्टी परसेंट पोर्शन बेटा self occupied है फॉर फुल ईयर। ये मकान का मालिक खुद यूज़ कर रहा है पूरे साल के लिए, ठीक है जी।
और बाकी बेटा जो हाफ यूनिट पोर्शन है ये self occupied है ये भी, और फॉर ओन प्रोफेशन, ये बिजनेस या प्रोफेशन के लिए बेटा यूज़ हो रहा है ये, ठीक है जी। अच्छा जी, और बेटा डिटेल्स क्या दे रखी हैं आपको? आपको डिटेल्स दे रखी हैं म्यूनिसिपल टैक्स। हाँ जी बेटा, म्यूनिसिपल टैक्स जो है टेन थाउजेंड है पूरे मकान का। म्यूनिसिपल टैक्स का बेटा जो रेट है, म्यूनिसिपल टैक्स का रेट आपको गिवन है twenty percent of municipal value. हाँ जी बेटा, उसके बाद रिपेयर, इस मकान की रिपेयर पे कितना खर्चा हुआ है बेटा? फाइव थाउजेंड। हाँ जी, रिपेयर का कुछ नहीं होगा क्योंकि स्टैंडर्ड डिडक्शन हम थर्टी परसेंट अलाउ करते हैं। अच्छा, interest on loan, interest on loan for repair. हाँ जी बेटा, मकान की रिपेयर और रिन्यूअल के लिए लोन लिया, उसका ब्याज दिया हुआ है बीस हज़ार। तो इंटरेस्ट बेटा हमें कैलकुलेट नहीं करना, इंटरेस्ट हमें गिवन है। और ग्राउंड रेंट, हाँ जी बेटा, ग्राउंड रेंट दिया हुआ है वन थाउजेंड। ग्राउंड रेंट का भी बेटा कुछ नहीं होगा क्योंकि ground rent automatically standard deduction में कवर हो जाता है। एनुअल चार्ज, उस मकान की इनकम में से कुछ पैसा, ठीक है जी, वो अपने आश्रम के गुरुदेव को, जो फैमिली गुरु हैं, उनको देता है, या अपनी सौतेली माँ को देता है, या अपनी वाइफ को देता है, तो ये एनुअल चार्ज बेटा इसको बोलते हैं। इसका भी कुछ नहीं करेंगे क्योंकि ये भी ऑटोमेटिकली स्टैंडर्ड डिडक्शन में कवर हो जाता है। एक fire insurance premium, fire insurance premium बेटा दिया हुआ है twenty five hundred. Fire insurance premium भी बेटा स्टैंडर्ड डिडक्शन में ही कवर होता है। तो ये जितने भी एक्सपेंसेस दे रखे हैं, repair, ground rent, annual charge या फायर इंश्योरेंस प्रीमियम, इसका बेटा कुछ नहीं करना, ठीक है। तो आपको कैसे करेंगे यहाँ पे बेटा देखो, यहाँ पे तीन पोर्शन हो गए बेटा, ठीक है। फर्स्ट यूनिट, फर्स्ट यूनिट का, फर्स्ट यूनिट तो नाइन मंथ्स let out है और थ्री मंथ्स self occupied, ठीक है। और ये हो गया fifty percent portion self occupied for full year और fifty percent portion for own profession. तो सबसे पहले बेटा आपको क्या ध्यान रखना है, सबसे पहले हम इस पोर्शन की बात कर लेते हैं, जो पोर्शन वो अपने प्रोफेशन के लिए यूज़ कर रहा है। इसके बारे में बेटा मैंने बताया हुआ है no treatment. House property head में ऐसे मकान का या ऐसे पोर्शन का कोई ट्रीटमेंट नहीं होता जो असेसी अपने खुद के बिजनेस के लिए या खुद के प्रोफेशन के लिए यूज़ कर रहा हो, तो no treatment under house property head. इसका ट्रीटमेंट बेटा होगा बिजनेस एंड प्रोफेशन हेड में। इस पोर्शन से जो भी इनकम जनरेट होगी वो बेटा बिजनेस एंड प्रोफेशन हेड में टैक्सेबल होगी। अब आ जाइए जो पोर्शन self occupied है और फुल ईयर के लिए, हाँ जी बेटा, जो पोर्शन self occupied है फुल ईयर के लिए, और ये self occupied बेटा किस पर्पज़ के लिए, रेजिडेंस के लिए, इसका बेटा ट्रीटमेंट कर लेते हैं पहले। हाँ जी बेटा, self occupied portion for residence.
एक तरह से बेटा ये पूरे मकान का वन फोर्थ पोर्शन है। पूरे मकान का अगर देखा जाए सेकंड यूनिट का तो ये फिफ्टी परसेंट पोर्शन है। मकान के अंदर बेटा टोटल कितनी यूनिट है? दो, फर्स्ट और सेकंड। तो अगर सेकंड यूनिट की बात करें तो उसका फिफ्टी परसेंट पोर्शन है, बट अगर पूरे मकान का देखें तो पूरे मकान का ये एक चौथाई पोर्शन है। ठीक है, तो self occupied पोर्शन का ट्रीटमेंट बेटा कैसे होगा देखिए। सबसे पहले एनुअल वैल्यू, हम बेटा ये मान के चल रहे हैं कि दोनों यूनिट्स, फर्स्ट यूनिट और सेकंड यूनिट आइडेंटिकल हैं, ठीक है जी, एक जैसी हैं। तो एनुअल वैल्यू बेटा हो गई नील। एनुअल वैल्यू में से बेटा क्या माइनस करेंगे? Less interest on loan. Interest on loan बेटा आपको देखिए पूरे मकान का इंटरेस्ट ऑन लोन दिया हुआ है ट्वेंटी थाउजेंड। हाँ जी बेटा, पूरे मकान का interest on loan twenty thousand है। Twenty thousand interest on loan बेटा कितनी यूनिट्स का है? दो यूनिट का, यूनिट वन और टू का। तो पहले एक यूनिट का निकाल लीजिए। हाँ जी बेटा, एक यूनिट का कितना बनेगा? इसका हाफ कर दीजिए। हाँ जी बेटा, ट्वेंटी थाउजेंड का हाफ करेंगे तो सेकंड यूनिट का इंटरेस्ट ऑन लोन आ जाएगा। अब सेकंड यूनिट का जो इंटरेस्ट ऑन लोन आया बेटा, उसका भी हमने फिफ्टी परसेंट करना है, ठीक है, उसका फिफ्टी परसेंट करेंगे तो ये बेटा कितना बनेगा? इंटू वन बाय टू, तो ये बेटा हमारा आ जाएगा टेन फाइव थाउजेंड आ जाएगा। और फाइव थाउजेंड का बेटा कंपैरिजन भी करना है, ये ध्यान रखिएगा। फाइव थाउजेंड का कंपैरिजन बेटा किससे करेंगे? थर्टी थाउजेंड के साथ। थर्टी थाउजेंड के साथ क्यों करेंगे? क्योंकि इंटरेस्ट ऑन लोन बेटा किस पर्पज़ के लिए? रिपेयर, रिन्यूअल के लिए, ठीक है, मकान के रिन्यूअल के लिए, नवीनीकरण के लिए। अगर कंस्ट्रक्शन के लिए होता फिर बेटा आपको देखना पड़ता कि थर्टी थाउजेंड की लिमिट एप्लीकेबल होगी या टू लाख की, बट रिपेयर या रिन्यूअल के केस में हमेशा थर्टी थाउजेंड की लिमिट। तो फाइव थाउजेंड और thirty thousand which average less. लो बेटा ये हमने कर दिया, तो ये बेटा हमारा लॉस आ गया, ठीक है जी, ये आ गया हमारा loss from self occupied portion. हाँ जी बेटा, अब क्या करना है आपको? अब बेटा आपको ट्रीटमेंट करना है फर्स्ट यूनिट का। हाँ जी बेटा, अब ट्रीटमेंट कर लेते हैं हम। हाँ जी बेटा, unit one, unit one let out. हाँ जी बेटा, ये है let out for some period and three month self occupied. तो अभी अभी बेटा मैंने आपको बताया था ऐसे पोर्शन का ट्रीटमेंट जब किया जाता है तो यहाँ पे जो थ्री मंथ्स जो self occupied पीरियड है, हाँ जी बेटा, इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा, इसका नो सेपरेट ट्रीटमेंट। आपको क्या करना है, सबसे पहले इस पोर्शन की यूनिट नंबर वन की बेटा एक्सपेक्टेड रेंट निकाल लीजिए। हाँ जी बेटा, expected rent of unit one, expected rent unit one. हाँ जी बेटा देखिए म्युनिसिपल टैक्स बेटा आपको टेन थाउजेंड दे रखा है और म्युनिसिपल, म्युनिसिपल वैल्यू इस क्वेश्चन में मिसिंग है, तो कैसे निकालेंगे बेटा? देखिए म्युनिसिपल टैक्स, म्युनिसिपल टैक्स का बेटा हमारा ये फॉर्मूला होता है municipal value into rate upon hundred. तो म्युनिसिपल टैक्स हमें दे रखा है टेन थाउजेंड, म्युनिसिपल वैल्यू बेटा इस क्वेश्चन में मिसिंग है, इनटू रेट, रेट बेटा है ट्वेंटी परसेंट। तो इस इक्वेशन को बेटा सोल्व कर लेंगे तो म्युनिसिपल वैल्यू हमारी फिफ्टी थाउजेंड आ गई। बट बेटा ये म्युनिसिपल वैल्यू तो पूरे मकान की आई है, ये म्युनिसिपल वैल्यू पूरे मकान की है, तो फर्स्ट यूनिट की निकाल लीजिए, municipal value of unit one, unit one की बेटा म्युनिसिपल वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। ये बेटा हमारा एक्सपेक्टेड रेंट होगा, क्योंकि ना तो इस क्वेश्चन में फेयर रेंट है ना ही स्टैंडर्ड रेंट है, तो कंपैरिजन तो करना ही नहीं, तो यही बेटा हमारा एक्सपेक्टेड रेंट हो जाएगा। ठीक है जी, तो एक्सपेक्टेड रेंट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। ठीक है, अब आपको क्या करना है, एक्चुअल रेंट, एक्चुअल रेंट बेटा निकाल लीजिए। एक्चुअल रेंट कितना बनेगा, मकान नाइन, ये जो यूनिट है ये नाइन मंथ्स let out है, तो two thousand multiplied by nine, actual rent बेटा बनेगा अठारह हज़ार। ये वर्किंग नोट में हम लिख लेंगे। अब एटीन थाउजेंड का कंपैरिजन करना है ट्वेंटी फाइव के साथ। हाँ जी बेटा, एटीन थाउजेंड और twenty five thousand which ever is higher. तो बेटा ग्रॉस एनुअल वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारी, बताइए। हाँ जी बेटा, एटीन थाउजेंड और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में हायर अमाउंट कौन सा हो गया, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। इसमें से बेटा क्या माइनस करेंगे, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में से बेटा माइनस करो म्युनिसिपल टैक्सेस। तो म्युनिसिपल टैक्स बेटा आपको ध्यान रखना है, म्युनिसिपल टैक्स अब आप कितने पोर्शन का ट्रीटमेंट कर रहे हैं, यूनिट वन का, तो म्युनिसिपल टैक्स आपको टेन थाउजेंड दे रखे हैं पूरे मकान के, ये बेटा पूरे मकान के हैं, तो फर्स्ट यूनिट के कितने बनेंगे, हाँ जी बेटा फर्स्ट यूनिट के बनेंगे फाइव थाउजेंड। यहाँ पे पोर्शन की बात कर रहे हैं, टेन थाउजेंड का हाफ हो जाएगा, हाँ जी बेटा ये हमारा हो जाएगा फाइव थाउजेंड। ये बेटा हमारी नेट एनुअल वैल्यू आ गई। ठीक है, अब नेट एनुअल वैल्यू में से बेटा दो चीज़ें माइनस करनी है, लीजिए मैं इधर साइड में लिख देता हूँ, मेरे पास स्पेस थोड़ा सा कम रह गया। नेट एनुअल वैल्यू बेटा आ गई ट्वेंटी थाउजेंड। अब इसमें से क्या माइनस करेंगे, इसमें से बेटा standard deduction, standard deduction thirty percent, ये बेटा माइनस कर दीजिए सिक्स थाउजेंड। और स्टैंडर्ड डिडक्शन के बाद बेटा interest on loan, इंटरेस्ट ऑन लोन बेटा आपने क्या करना है, फर्स्ट यूनिट का लेस करना है। पूरे मकान का इंटरेस्ट ऑन लोन बीस हज़ार है तो यूनिट वन का कितना हो जाएगा? हाँ जी बेटा, ट्वेंटी थाउजेंड का वन हाफ टेन थाउजेंड बेटा ये माइनस हो जाएगा। तो ट्वेंटी थाउजेंड में से हाँ जी बेटा सिक्स थाउजेंड और टेन थाउजेंड, हाँ जी बेटा सोलह हज़ार बेटा माइनस कर दीजिए, फोर थाउजेंड हमारी यूनिट वन की इनकम आ गई। यूनिट वन से जो टैक्सेबल अमाउंट आ रहा है वो है बेटा फोर थाउजेंड। अब आपको बेटा क्या करना है सुनिए, यूनिट वन की हमारी टैक्सेबल इनकम फोर थाउजेंड आई है और जो मकान का वो पोर्शन जो self occupied था फॉर रेजिडेंस, उससे हमारा फाइव थाउजेंड का लॉस आया था। अब हमने इस लॉस को इस इनकम से सेट ऑफ करना है। हाँ जी बेटा, फोर थाउजेंड की इनकम से फाइव थाउजेंड के लॉस को सेट ऑफ करेंगे तो house property के अंदर बेटा टैक्सेबल इनकम तो कुछ आएगी नहीं, इस केस में लॉस आ जाएगा, loss under house property head. हाँ जी बेटा कितना आएगा, फाइव थाउजेंड माइनस फोर, तो वन थाउजेंड का बेटा हमारा लॉस आ जाएगा, ये हमारा आंसर होगा। हाँ जी बेटा बताइए। हाँ जी बेटा क्लियर है? हाँ जी बेटा देखते हैं, एक आधा सम और ले लेते हैं बेटा इसी टाइप का। हाँ जी बेटा देखिए एक सम बेटा मैं और ले रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। हाँ जी बेटा पहले इस सम का लेआउट तैयार करते हैं। ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन में हाँ जी बेटा क्या कहता है देखिए, मिस्टर एक्स एक हाउस का ओनर है दिल्ली के अंदर और इसने इस मकान का थ्री फोर्थ पोर्शन, लो बेटा ये हो गया थ्री फोर्थ पोर्शन और ये बेटा हो गया वन फोर्थ। हाँ जी बेटा पहले थ्री फोर्थ पोर्शन के बारे में कहता है, ये पोर्शन जो थ्री फोर्थ है ये बेटा self occupied है, self occupied for full year, ठीक है जी, फॉर Residential पर्पस। और ये बेटा जो वन फोर्थ पोर्शन है ये बेटा let out है, let out for residential purpose.
हाँ जी बेटा, और क्वेश्चन के अंदर ये दिया हुआ है, इसका जो रेंट है, रेंट बेटा 700 पर मंथ गिवन है, 1/4 पोर्शन का। और ये पोर्शन बेटा जो let out है 1/4 पोर्शन, ये 9 मंथ्स तो बेटा let out था और 3 मंथ self occupied भी है। ये जो बेटा 1/4 पोर्शन है, ध्यान से सुनिए, ये जो पोर्शन है ये let out कितने मंथ्स रहा है, 9 मंथ्स तो बेटा let out रहा है। उसके बाद बेटा किराएदार से मकान खाली करवा लिया दिसंबर में, और जनवरी से, जनवरी फरवरी मार्च 3 महीने इसमें ऑनर रहा है, यानी कि 3 मंथ्स self occupied है और 9 मंथ्स बेटा let out है। अच्छा जी, और क्या कहता है? हाँ जी बेटा, इस मकान की जो म्यूनिसिपल वैल्यू है, इस पूरे मकान की म्यूनिसिपल वैल्यू आपको दे रखी है रुपीज़ 20,000। हाँ जी बेटा, फेयर रेंट, फेयर रेंट बेटा दे रखा है 24,000। हाँ जी बेटा, फेयर रेंट है 24,000। उसके बाद आपको क्या करना है, हाँ जी बेटा, म्यूनिसिपल टैक्स 6,000, रिपेयर, रिपेयर 2,000। हाँ जी बेटा, amount of loan, amount of loan है ए 1 लाख। हाँ जी बेटा, date of loan, date of loan है 1/4/16। रेट ऑफ इंटरेस्ट, हाँ जी बेटा, 10% पर एनम। हाँ जी बेटा, date of completion, date of completion बेटा दे रखी है 31/3/17। और nothing has been repaid so far, अभी तक इस लोन में से कुछ भी वापस नहीं किया गया। ठीक है बेटा, चलिए इस सम को करते हैं। ये हमारी पूरी क्वेश्चन की डिटेल्स हैं। देखो बेटा कैसे करेंगे। सबसे पहले बेटा हम इंटरेस्ट ऑन लोन की कैलकुलेशन कर लेते हैं। पूरे मकान का इंटरेस्ट ऑन लोन कितना बनेगा उसका वर्किंग नोट बना लेते हैं, उसके बाद फिर क्वेश्चन को स्टार्ट करेंगे। हाँ जी बेटा, देखिए calculation of interest on loan. हाँ जी बेटा, सबसे पहले निकाल लेते हैं हम प्रीवियस ईयर का interest. Interest of previous year 1920। तो 1 लाख का बेटा लोन है, 1 लाख का लोन का 10%, लो बेटा 10,000 रुपीज़, ये हमारा इंटरेस्ट ऑन लोन आ गया। अब बेटा निकालो PCP, pre construction period. Pre construction period के लिए बेटा एक तो डेट ऑफ लोन को ले लीजिए, एक जिस ईयर में मकान बन के तैयार हुआ है, इकतीस तीन सत्रह, इकतीस तीन सत्रह बेटा सोलह सत्रह। हाँ जी बेटा, year of completion, year of completion है सोलह सत्रह। सोलह सत्रह से जो पहले वाला साल बनेगा बेटा, सोलह सत्रह से पहले वाला साल बनेगा पंद्रह सोलह, पंद्रह सोलह की लास्ट डेट, पंद्रह सोलह की बेटा लास्ट डेट क्या बनेगी, इकतीस तीन सोलह। जिस ईयर में मकान बन के तैयार होता है उससे पहले वाले साल का आखिरी दिन इकतीस तीन सोलह बेटा ले लेंगे। एक चार सोलह से इकतीस तीन सोलह, हाँ जी बेटा, यहाँ तो बेटा प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड कुछ बनेगा ही नहीं, ठीक है जी, प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड नील आ गया। लो बेटा, ठीक है, तो हमें सिर्फ प्रीवियस ईयर का जो इंटरेस्ट है सिर्फ बेटा वही आपको डिडक्ट करना है। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बेटा कौन से पोर्शन का ट्रीटमेंट कर लेते हैं। सबसे पहले बेटा हम ट्रीटमेंट करेंगे self occupied पोर्शन। ऊपर बेटा जो हेडिंग लिखते हैं वो आप सब लिख लीजिएगा, calculation of taxable income for the previous year, ठीक है, वो सब आपको लिखना है एग्जाम में। तो self occupied पोर्शन बेटा कितना है, थ्री फोर्थ। तो सबसे पहली बात, चाहे बेटा self occupied पूरा का पूरा मकान self occupied हो या मकान का कुछ हिस्सा self occupied हो, एनुअल वैल्यू बेटा ऑलवेज क्या रहती है, नील। हाँ जी बेटा, एनुअल वैल्यू में से बेटा सिर्फ एक ही चीज़ माइनस होती है self occupied केस में, इंटरेस्ट ऑन लोन। अब यहाँ पे ध्यान रखना है आपको, इंटरेस्ट ऑन लोन पूरे मकान का बेटा इंटरेस्ट ऑन लोन टेन थाउजेंड है, तो थ्री फोर्थ पोर्शन का क्या होगा। हाँ जी बेटा, इस थ्री फोर्थ पोर्शन का बेटा इंटरेस्ट ऑन लोन निकाल लेते हैं हम, ten thousand multiplied by three by four. लो बेटा यहाँ लिख देते हैं वर्किंग नोट में, interest on loan of self occupied portion ten thousand multiplied by three by four. हाँ जी बेटा, ये सेवेंटी फाइव हंड्रेड बेटा आ गया, ठीक है, इंटरेस्ट ऑन लोन बेटा सेवेंटी फाइव हंड्रेड। अब यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखनी है, ये सेवेंटी फाइव हंड्रेड का कंपैरिजन भी करना है बेटा आपने, किसके साथ करेंगे, टू लाख के साथ या थर्टी थाउजेंड। अब यहाँ पे देखते हैं लोन किस पर्पज़ के लिए लिया है। लोन बेटा लिया है कंस्ट्रक्शन के लिए, कंस्ट्रक्शन के लिए लोन लिया है और इकतीस तीन निन्यानवे के बाद, हाँ जी बेटा, इकतीस तीन निन्यानवे के बाद लोन लिया गया हो और कंस्ट्रक्शन डेट ऑफ लोन से पाँच साल के अंदर पूरी हो जानी चाहिए, तो सारी कंडीशन फुलफिल हो रही है। तो पचहत्तर सौ की तुलना बेटा दो लाख से करोगे, ठीक है जी, सेवेंटी फाइव हंड्रेड और टू लाख, हाँ जी बेटा, विच एवरेज लेस, तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड बेटा माइनस हो जाएंगे, ये self occupied पोर्शन का लॉस आ जाएगा।
लो बेटा, एक तो ये हो गया हमारा loss of self occupied portion. अब आ जाइए, हाँ जी बेटा, जो पोर्शन जो बाकी वन फोर्थ पोर्शन है, हाँ जी बेटा, let out portion, let out portion बेटा कितना है, वन फोर्थ। हालांकि ये पोर्शन भी कितने महीने बेटा self occupied रहा, थ्री मंथ्स, ठीक है, बट इसका कोई ट्रीटमेंट नहीं होगा, self occupied पीरियड है ये, पोर्शन नहीं है, no treatment. Self occupied period का बेटा ध्यान रखना, कभी भी ट्रीटमेंट नहीं होता। तो आप करेंगे क्या, let out पोर्शन की बेटा पूरे पोर्शन की ग्रॉस एनुअल वैल्यू निकालेंगे। तो पूरे पोर्शन की ग्रॉस एनुअल वैल्यू निकालने के लिए पहले हमें पूरे पोर्शन का क्या चाहिए, एक्सपेक्टेड रेंट भी चाहिए। तो एक्सपेक्टेड रेंट बेटा निकाल लेते हैं, इस पोर्शन का कितना बनेगा। हाँ जी बेटा, उसके लिए आपको क्या करना है, म्यूनिसिपल वैल्यू और फेयर रेंट। हाँ जी बेटा, पहले म्यूनिसिपल वैल्यू और फेयर रेंट का कंपैरिजन करो, तो एक्सपेक्टेड रेंट आ जाएगा whichever is higher, whichever is higher बेटा ट्वेंटी फोर थाउजेंड। ये ट्वेंटी फोर थाउजेंड बेटा पूरे मकान का एक्सपेक्टेड रेंट है, हमें चाहिए इस वन फोर्थ पोर्शन का, तो वन फोर्थ पोर्शन का एक्सपेक्टेड रेंट हो गया सिक्स थाउजेंड, ठीक है। अब इस एक्सपेक्टेड रेंट का कंपैरिजन किससे करेंगे, हाँ जी बेटा, एक्सपेक्टेड रेंट का कंपैरिजन करेंगे एक्चुअल रेंट के साथ। अब एक्चुअल रेंट बेटा देखो, एक्चुअल रेंट आपको ध्यान रखना है, हमें let out पीरियड का लेना है। तो let out पीरियड कितना है, नाइन मंथ्स मकान let out रहा है, तो सेवन हंड्रेड इंटू नाइन, हाँ जी बेटा सिक्सटी थ्री हंड्रेड। एक्सपेक्टेड रेंट तो सिक्स थाउजेंड है और actual rent sixty three hundred, whichever is higher, जो भी बेटा दोनों में हायर होगा, ये हमारी ग्रॉस एनुअल वैल्यू आ गई। ये बेटा वर्किंग नोट में आप दिखा लीजिएगा, ये वाला पार्ट जो है ये वर्किंग नोट में आपको शो करना है, ठीक है। तो सिक्सटी थ्री हंड्रेड हमारी ग्रॉस एनुअल वैल्यू आ गई। ग्रॉस एनुअल वैल्यू में से बेटा क्या माइनस करेंगे, म्यूनिसिपल टैक्सेस। म्यूनिसिपल टैक्स बेटा आपको पूरे मकान का सिक्स थाउजेंड दिया हुआ है और हमें चाहिए वन फोर्थ पोर्शन का। हाँ जी बेटा, सिक्स थाउजेंड का वन फोर्थ, हाँ जी बेटा, ये हो जाएगा पंद्रह सौ रुपये। तिरसठ सौ में से बेटा पंद्रह सौ माइनस करेंगे forty eight hundred, forty eight hundred बेटा हमारी नेट एनुअल वैल्यू आ गई। इसको में से बेटा माइनस कर देंगे स्टैंडर्ड डिडक्शन। स्टैंडर्ड डिडक्शन कितने परसेंट, थर्टी, थर्टी परसेंट बेटा इसका बनेगा चौदह सौ चालीस, वन फोर फोर जीरो। उसके बाद बेटा आपको लेस करना है interest on loan. Interest on loan बेटा देखो, पूरे मकान का हमने interest on loan ten thousand निकाला था, तो interest on loan of let out portion हाँ जी बेटा, कैसे करेंगे? टेन थाउजेंड का वन फोर्थ ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। हाँ जी बेटा, पूर विदाउट एनी लिमिट आपको लेस करना है, जितना भी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड बेटा ये लेस हो जाएगा। तो ओवरऑल फोर्टी एट हंड्रेड में से हमें माइनस करना है थ्री नाइन फोर जीरो। हाँ जी बेटा, फोर्टी एट हंड्रेड में से थ्री नाइन फोर जीरो माइनस करेंगे तो बेटा ये बनेगा हमारा एट सिक्सटी, आठ सौ साठ रुपये बेटा आ जाएगा। लो जी एट सिक्सटी बेटा ये हमारी इनकम आ गई, ठीक है। Income of let out portion और loss of self occupied portion. हाँ जी बेटा, अब क्या करना है, अब आपको सेवेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का जो लॉस है उसको आपने आठ सौ साठ रुपये की इनकम से सेट ऑफ करना है। इस लॉस को बेटा सेट ऑफ करेंगे कहाँ से, from the income of let out portion. But loss बेटा ज़्यादा है तो सारा का सारा लॉस तो सेट ऑफ हो नहीं रहा, जितना लॉस सेट ऑफ हो रहा है वो कर दीजिए। तो house property head में बेटा इनकम तो कुछ आएगी नहीं, तो लॉस आ जाएगा। तो लॉस कितने का आएगा बेटा, ये आ जाएगा ज़ीरो, और दोनों को हम एडजस्ट करेंगे तो हाँ जी बेटा six six four zero, six six four zero बेटा ये हमारा फाइनल आंसर आ रहा है। ये loss under the head house property, ये बेटा हमारा आंसर है। ठीक है जी, बताओ बेटा क्लियर है? चलिए आज की क्लास को बेटा यहीं ओवर करते हैं। बाय बाय, शुभ रात्रि।